हमारी आज की video book question are the answer पर है, जिसको एलन पीज ने लिखा है, जो बॉडी लैंग्वेज के वर्ल्ड बेस्ट नोन एक्सपर्ट हैं। इस किताब को लिखने का पर्पस नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की कोई एक और दूसरी जल्दी जल्दी पैसा कमाने की स्कीम नहीं है, बल्कि अमीर बनने का सिस्टम है। ये बुक बहुत सालों की सीख, बदलाव और टेस्टिंग टेक्निक को अप्लाई करने का नतीजा है। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वर्ल्ड की बेस्ट सेलिंग बुक्स की समरीज के लिए इमीडिएटली इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आने पर लाइक और कमेंट भी करें। एंड इस बुक को डिटेल्स में जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें। टॉप लेवल नेटवर्कर्स नेचुरल या बॉर्न नहीं होते। टॉप लेवल नेटवर्किंग एक साइंस है, जिसे बाकी दूसरी साइंस की तरह सीखा जा सकता है। सो आइए जानते हैं कि कैसे ये किताब आपको पावरफुल टेक्निक्स देती है और ये भी बताती है कि उनको कैसे यूज़ करना है। अपनी प्रोग्रेस को मेजर और इंप्रूव कैसे करना है और लोगों से डील करते समय क्या ऑब्ज़र्व करना है। सो लेट्स बिगिन सक्सेस के पाँच गोल्डन रूल्स ये गारंटीड है कि जो भी लॉ ऑफ़ कॉन्सिक्वेंसेस को प्रैक्टिस करता है, वो इवेंचुअली सक्सेसफुल हो जाता है। ये लॉ कहता है जितने ज़्यादा बार आप खेलते हो, उतने ज़्यादा आपके जीतने के चांस होते हैं। और जितने ज़्यादा बार आप जीतते हो, उतने सक्सेसफुल आप खेलना सीख जाते हो। अगर हम इस रूल को नेटवर्किंग में अप्लाई करें मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बिज़नेस ज्वाइन करने के लिए पूछें, पूछने का कॉन्सिक्वेंस ये होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको ज्वाइन करेंगे। जितनी ज़्यादा बार आप उनको पूछोगे, उतना ही बेहतर आप पूछने में बनते जाओगे। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि आपको बहुत सारे लोगों को बिज़नेस ज्वाइन कराने के लिए पूछने की ज़रूरत है। Rule number one, see more people. ये सबसे इंपॉर्टेंट रूल है। हर उस इंसान से बात करो जो आपके साथ खड़ा होके आपको सुनने को तैयार हो जाए। ज़्यादा एक्टिविटी से कोई प्रॉब्लम कभी आपको नहीं होगी। अगर आप ये सोच के डिप्रेस हो कि आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपकी लाइफ कहाँ जा रही है, तो बस आप अपने प्रेजेंटेशंस के नंबर को डबल कर दीजिए। अगर आपका बिज़नेस क्विकली बिल्ड नहीं हो रहा है तो आपको आउटपुट आने की ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटी ही मुश्किल का हल है। सबसे बात कीजिए, ये पहला रूल है। Rule number two, see more people. लोगों को कॉल करते रहिए, क्योंकि जैसे ही कॉलिंग करना बंद कर देंगे और इनफ प्रोस्पेक्ट से नहीं मिलेंगे तो बिज़नेस से बाहर हो जाएँगे। आप एक एक्सेलेंट पर्सनालिटी हो सकते हैं, लेकिन बिना प्रेजेंटेशंस के आप एवरेज ही रहेंगे, इसलिए सबसे बात करते रहिए। Rule number three, see more people. बहुत से लोग अपने असली पोटेंशियल तक पहुँच ही नहीं पाते। उनको लगता है इसका रीजन है प्रोस्पेक्ट को कन्विंस ना कर पाना, लेकिन ये सच नहीं है। इसका रीजन है इनफ प्रोस्पेक्ट से नहीं मिलना। Rule number four, use the law of average. Law of average आपकी लाइफ के हर एक एक्टिविटी में होती है। इसका मतलब है अगर आप कोई एक ही काम सेम सर्कमस्टांसेस में बार बार करते हैं तो आप ऐसे रिजल्ट्स प्रोड्यूस करेंगे जो कांस्टेंट रहेंगे।
अगर आप किसी स्ट्रीट कॉर्नर पर खड़े होके आते जाते हर किसी को पूछोगे कि क्या आप मेरे साथ बिज़नेस ज्वाइन करना चाहेंगे तो लॉ ऑफ़ एवरेज आपको रिज़ल्ट देगा। हो सकता है सौ पे एक का रेशो होगा जो यस कहेगा, लेकिन लॉ ऑफ़ एवरेज हमेशा काम करता है। Record your ratios average and statistics को रिकॉर्ड करना या ट्रैक करने से आप पॉजिटिव रहते हो और ट्रैक पे रहते हो। जब आप अपने एवरेजेस पर फोकस करते हो तो कोई और चीज़ आपको परेशान नहीं करती। जब आप लॉ ऑफ़ एवरेज को एक्सेप्ट कर लेते हो और समझ लेते हो तो कोई और चीज़ आपके लिए मैटर नहीं करती। अपने कॉल्स, प्रेजेंटेशंस और न्यू मेंबर का स्टेटिस्टिक्स मेंटेन करने से अपने सेट ऑफ़ एवरेजेस डेवलप कर लेते हो। Rule number five, improve your averages. Law of averages भी हमेशा काम करता है। रेशो को मेंटेन करने से हमको पता रहता है कि हमको कहाँ कहाँ इंप्रूव करना है और इससे ये भी पता चलता है कि हम कितने सक्सेसफुल हो सकते हैं। ये आपको उन एक्टिविटीज़ पर फोकस रखता है जिनसे रिज़ल्ट आता है, ना कि इस पे कि आपके साथ नेक्स्ट स्टेप पे क्या होगा। नेटवर्क मार्केटिंग की टिपिकल एवरेज है ten ratio six ratio three ratio one, जिसका मतलब है दस प्रोस्पेक्ट से जब आप बात करते हो, उनमें से छह बहुत एक्साइटेड होते हैं और कहते हैं कि वो आपके साथ बिज़नेस स्टार्ट करेंगे। इनमें से आधे यानी कि तीन मुश्किल से स्टार्ट करते हैं और इन तीन में से सिर्फ़ एक सक्सेसफुल होता है। सो, अगर आप दस लोगों को प्लान दिखाते हैं तो आपको मिल सकता है एक प्रोडक्टिव लॉन्ग टर्म डिस्ट्रीब्यूटर। अब एक बड़ा सवाल ये आता है कि आपको 10 लोगों से बात करने में कितना वक्त लगता है। इस सवाल का जवाब आपकी ग्रोथ रेट भी बता देगा। बहुत सी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज़ जो बहुत हाई लेवल की सक्सेस पाने में फेल हो जाती हैं, इसलिए नहीं कि वो प्रोस्पेक्ट को कन्विंस नहीं कर पाते, बल्कि वो ज़्यादा प्रोस्पेक्ट से नहीं मिल पाते। अगर आपको इमीडिएटली अपने रिजल्ट्स को डबल करना है तो इसका आंसर है कि अगले साल वाले प्रोस्पेक्ट से भी इसी साल मिल लीजिए। इस बुक का सेकंड सेक्शन है how to get yes, the four key techniques. जब हम अपने प्रोस्पेक्ट से बात करते हैं तो मोस्टली उनका जवाब नो होता है। वो एक्सपेक्ट करते हैं कि हम उनको कमिटमेंट देने के लिए कन्विंस करेंगे, बट प्रॉब्लम ये है कि आप कुछ भी बोलो, प्रोस्पेक्ट उस पर रिजेक्शन रेस करते ही हैं। इसलिए नहीं कि आपकी बात की वैलिडिटी नहीं है, बल्कि इसलिए कि वो आपने कही है, क्योंकि जब आप कुछ कहते हो वो आपका आइडिया होता है, उनका नहीं। इसलिए प्रोस्पेक्ट को रिजेक्शन करना ठीक लगता है। दूसरे हाथ पर प्रोस्पेक्ट जो भी हमको कहते हैं वो सच होता है, क्योंकि वो उन्होंने बोला है और वो उनका आइडिया होता है, हमारा नहीं। ऐसा करना उनके लिए एक्सेप्टेबल होता है और इस पे वो रिजेक्शन रेज नहीं करते। जब आप किसी प्रोस्पेक्ट को कहते हो आप एक ऐसी लाइफस्टाइल जी सकते हो जो आपको सब कुछ देगा, तो हो सकता है उसका रिस्पॉन्स हो, लेकिन मैं इस करंट सिचुएशन में बहुत सेटिस्फाइड हूँ। चांस ये भी हो सकता है कि उनका ये ऑब्जेक्शन सच ना हो। वो ऐसा रिस्पॉन्ड इसलिए करते हैं क्योंकि वो स्टेटमेंट आपने दी है। अगर सेम चीज़ आपका प्रोस्पेक्ट कहता है तो वो सच होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका प्रोस्पेक्ट कहता है, मैं अपनी लाइफस्टाइल इंप्रूव करना चाहता हूँ एंड लाइफ चेंज करना चाहता हूँ, तब इस पर वो कोई ऑब्जेक्शन नहीं करेगा क्योंकि लाइफ चेंज करने की बात उसने कही थी, आपने नहीं। ये उसका आइडिया था, आपका नहीं। जब आप फोर की टेक्निक्स यूज़ करते हो तो आपके प्रोस्पेक्ट आपको बताते हैं कि एक्चुअली उनको क्या चाहिए। लोग इसलिए ऑब्जेक्शन करते हैं क्योंकि प्रोस्पेक्ट अनइंटरेस्टेड नहीं होते, बल्कि प्रेजेंटेशन अनइंटरेस्टेड होती है। ये फोर कीज किसी भी कोल्ड प्रोस्पेक्ट से भी कम टाइम में यस करवाने का कॉम्बिनेशन है। ये है melt the ice find the hot button press the hot button and get a commitment melt the ice इस की का पर्पस है अपने प्रोस्पेक्ट को अपने बारे में बता के उनके बारे में जाने, उनके साथ रेपो क्रिएट करना। इस की का प्योर ऑब्जेक्टिव है खुद को सेल करना। अगर सामने वाला इंसान आपको पसंद करता है तो मोस्ट लाइकली आप जो भी ऑफ़र करोगे वो उसको पसंद करेगा। अगर वो आपको पसंद नहीं करता तो आप पर ट्रस्ट भी नहीं करता तो उसको प्लान दिखाने का कोई मतलब नहीं है। लोग आपकी जब सुनते हैं, जब वो आप पर ट्रस्ट करते हैं। कुछ प्रोस्पेक्ट के साथ ये करने में तीन से चार मिनट लगते हैं और कुछ के साथ तीस से चालीस मिनट भी लग जाते हैं। फाइंड द हॉट बटन स्टेज में prospect emotionally upset excited depressed concerned और यहाँ तक कि एंग्री भी हो सकता है। आप पर एंग्री नहीं, बल्कि खुद पर एंग्री आपके प्लान में कॉम्प्लेसेंसी की कोई जगह नहीं है। जब लोग कॉम्प्लेसेंट होते हैं मतलब अपने गोल्स और एम्बिशंस को लेकर ओवर सेटिस्फाइड होते हैं, तब वो अपने वर्क हैबिट्स में भी कॉम्प्लेसेंट हो जाते हैं। आपको अपने नेटवर्क में कॉम्प्लेसेंट लोगों की ज़रूरत नहीं है। वो लोग जिनके ज्वाइन करने के बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशनल रीजन होते हैं, वो काम करने के लिए हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं। इस स्टेज में आप सीखते हो कि किसी इंसान के पीएमएफ यानी प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर को कैसे डिस्कवर किया जा सकता है, उनका पीएमएफ ही उनका बिज़नेस स्टार्ट करने का रीजन होता है। इस स्टेज में आपके प्रोस्पेक्ट आपको बताते हैं कि लाइफ में क्या गेन करना चाहते हैं और कौन सा पेन अवॉइड करना चाहते हैं। ये सब कीज में सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें प्रोस्पेक्ट अपने होप्स, ड्रीम्स और फियर्स के बारे में बताते हैं। रिसर्च का कहना है कि ज़्यादातर लोग नेटवर्क मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करने का प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर ये हो सकता है। एक्स्ट्रा इनकम, फाइनेंशियल फ्रीडम, खुद का बिज़नेस, ज़्यादा खाली वक्त, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, दूसरों को हेल्प करना, नए लोगों से मिलना, retirement, leave a legacy. PMF सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन साथ ये भी समझने की ज़रूरत है कि नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस ज्वाइन करने का पीएमएफ सबका सेम नहीं हो सकता।
प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर को कैसे पहचानें? आप अपने प्रोस्पेक्ट से यह सवाल पूछ सकते हैं कि आपको पता है लोग नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस स्टार्ट क्यों करते हैं? जब वो बोले नहीं, तब आप उनको सारे रीजंस की लिस्ट दिखा सकते हैं और उनसे दोबारा पूछें कि वो क्यों ज्वाइन करेंगे। आपके प्रोस्पेक्ट कुछ आंसर्स करेंगे। देन आप उनसे फाइव सॉलिड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा वैल्यूबल क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस हैं, आपकी नंबर वन प्रायोरिटी क्या है? आपने इसको क्यों चूज़ किया? ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? ये नहीं मिलने का क्या कॉन्सिक्वेंस हो सकता है आपकी लाइफ में? ये आपको क्यों परेशान करेगा? पावर ऑफ़ साइलेंस ये हो सकता है कि आपके प्रोस्पेक्ट की लाइफ में पहली बार ऐसा हो कि किसी ने उनसे इतने वैल्यूएबल सवाल पूछे हों और खुद को एक्सप्रेस करने के लिए उनको टाइम दिया हो। हो सकता है आपके प्रोस्पेक्ट को पहले भी दूसरे नेटवर्क मार्केटिंग के लिए अप्रोच किया गया हो, लेकिन ये पहली बार होगा कि उनसे सवाल पूछ के उनके रिस्पॉन्स का वेट किया गया होगा। आपके प्रोस्पेक्ट के आंसर से आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि वो किस तरह की कमिटमेंट बिज़नेस में देंगे। और ये ना भूलें कि ये आइडिया और करने का रीजन आपका ना होकर उनका होना चाहिए। How to separate the sheep from the goats इसका मतलब है कि बेहतरीन प्रोस्पेक्ट का चुनाव कैसे करें। अगर आपके प्रोस्पेक्ट उन फाइव सॉलिड गोल्डन क्वेश्चंस का आंसर बहुत वीक देते हैं तो आपको और दूसरे प्रोस्पेक्ट को ढूँढने की ज़रूरत है। प्रोस्पेक्ट जो वीक रिस्पॉन्स करते हैं, वो लीनर होते हैं और वो सिर्फ़ आपका टाइम खराब कर रहे होते हैं। प्रोस्पेक्ट जिनकी प्रायोरिटीज और ड्रीम होते हैं, वो सक्सेसफुल होते हैं। हम बस उस सक्सेस को स्पीड अप करने में उनकी हेल्प कर सकते हैं। नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस करना गार्डन प्लांट करने जैसा है। आप सॉइल फर्टिलाइज करते हो, बीज डालते हो और खराब मौसम से बचाते हो। कुछ बीज बढ़ के फ़सल बन जाते हैं और कुछ नहीं बढ़ पाते। आप सिर्फ़ उस प्लांट को पानी दे सकते हो, फर्टिलाइज करके प्रोटेक्ट कर सकते हो। असली सीक्रेट मज़बूत बीज डालने में है और फाइव सॉलिड गोल्ड क्वेश्चंस का यही पर्पस है। शोइंग द प्लान इस स्टेज में नेटवर्कर शाइन करते हैं। इस स्टेज में आप दिखा सकते हो कि कैसे आपका प्लान सॉल्यूशन है, होप्स, ड्रीम्स और फियर का जो आपने सेकंड स्टेज में अपने प्रोस्पेक्ट से जाने थे। आपके सीनियर आपको सिखाते हैं कि बिज़नेस प्लान शो करना जो प्रूवन होता है और रिजल्ट्स भी देता है। बिज़नेस प्लान एक सॉल्यूशन होता है प्रॉब्लम से बाहर निकलने का और साथ ही ड्रीम्स पूरे करने का। जब आप प्लान दिखाते वक्त अपने प्रोस्पेक्ट के वर्ड को रिपीट करते हो तो उन्हें अपनेपन वाली फीलिंग आती है। वो प्लान मीनिंगफुल और मोटिवेशनल बन जाता है। वो उनके आइडिया और शब्द होते हैं, आपके नहीं। गेट अ कमिटमेंट जब आप इन टेक्निक्स को बिल्कुल ऐसे यूज़ करते हो जैसे बताया गया है, तब आपको प्रोस्पेक्ट को बिज़नेस ज्वाइन करवाना एक ड्रामेटिक इवेंट नहीं लगता। उनको खुद अपने अंदर एंथुजियाज्म की फायर लगनी चाहिए कि बिज़नेस स्टार्ट करना उनके लिए ऑब्वियस बात हो जाए। हमेशा प्लान इस तरह से प्रेजेंट करें कि बिज़नेस स्टार्ट करना एक नेचुरल चीज़ हो। आपका स्टाइल बिजनेसमैन जैसा होना चाहिए, लेकिन आपको रिलैक्स भी रहना है, जैसा ये करना आपका रोज का काम है।
Why this system works ये फोर की सिस्टम एक प्रूवन तरीका है हाँ पाने का। सो, ज़्यादा से ज़्यादा रिज़ल्ट पाने के लिए इस प्लान के साथ स्टिक रहें। बिना प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर पता किए प्लान दिखाने का कोई मतलब नहीं है। हॉट बटन्स को ढूंढे, उनको प्रेस करें और नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस बिल्ड करना आपके लिए सिंपल हो जाएगा। चलिए अब इस बुक के थर्ड सेक्शन की ओर चलते हैं। Six strategic skills for powerful presentation. Skill number one, bridging. Bridging एक टेक्निक है जिससे आपको कन्वर्सेशन कंटिन्यू करने में हेल्प मिलती है और ब्रिजिंग से आप ऐसी सिचुएशन को अवॉइड कर सकते हैं जहाँ आप बहुत ज़्यादा बात करते हो और आपके प्रोस्पेक्ट बहुत कम करते हो। वो प्रोस्पेक्ट जो वन वर्ड में आंसर करते हैं या बहुत कम बोलते हैं, उनको ब्रिजिंग की हेल्प से बात करवाया जा सकता है। कुछ पावरफुल ब्रिजेस हैं, मतलब for example so then which means etcetera. Bridge open ended questions होते हैं। ये प्रेजेंटेशन में बेस्ट यूज हो सकते हैं जहाँ लोग बिल्कुल बात नहीं करते या बहुत कम बात करते हैं। Skill number two, the head nod technique. बहुत सारे लोग हेड नॉडिंग एक पावरफुल टूल नहीं मानते। हेड नॉड करना एक गेस्चर है जिसे बहुत सारी कंट्रीज में एक एग्रीमेंट के रूप में माना जाता है। इस गेस्चर का ओरिजिन था पूरी बॉडी को झुकाने, जिसका मतलब है अगर मैं आपके सामने झुक रहा हूँ तो मतलब मैं आपकी बातों के साथ एग्री करता हूँ। सो हेड नॉड करना इसका ही एक छोटा मोमेंट है। अगर आप पॉजिटिव फील करोगे तो आप हेड नॉड करना स्टार्ट कर दोगे और अगर आप हेड नॉड करोगे तो आप पॉजिटिव फील करना भी स्टार्ट कर दोगे। Skill number three, minimal encourages. जैसे जैसे हमारे प्रोस्पेक्ट बात करें, हमको उन्हें मिनिमल एनकरेजेस की हेल्प से एनकरेज करते रहना चाहिए। इसमें आता है I see, really, tell me more. Minimal encourages की हेल्प से आपको डबल इंफॉर्मेशन मिल सकती है। मिनिमल एनकरेजेस, हेड नॉड और ब्रिजिंग के कॉम्बिनेशन से एक बेस्ट प्रेजेंटेशन डिलीवर की जा सकती है। Skill number four, how to keep eye control. Research कहती है कि फेस टू फेस प्रेजेंटेशन में जो इंफॉर्मेशन सामने वाले की ब्रेन में पास होती है वो 87% आँखों से होती है, 9% ईयर से, 4% अदर सेंस, इसलिए आई कंट्रोल बनाए रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्किल नंबर फाइव, मिररिंग। जब दो लोग मेंटली एक दूसरे के साथ सिंक में हो जाते हैं तब उनकी बॉडीज भी सिमिलर पोस्चर और सेम गेस्चर यूज करते हैं। सेम गेस्चर यूज करते हुए फिजिकल सिंक में होती है। इस बिहेवियर का पर्पस है पार्टिसिपेंट के बीच रेपो क्रिएट करना और कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करना। मिररिंग से सामने वाले इंसान को बहुत हल्का महसूस होता है। ये एक बहुत ही पावरफुल रेपो बिल्डिंग टूल है। क्रिएटिंग गुड वाइब्स। जब आप किसी नए इंसान से मिलते हो, उनके sitting position, body angle, gesture, expressions और टोन ऑफ वॉइस को कॉपी यानी मिरर करना चाहिए। जल्दी ही उनको ये लगने लगता है कि आप उनको पसंद करते हैं। वो आपको ऐसा इंसान समझते हैं जिसके साथ आसानी से रहा जा सकता है। ऐसा इसलिए होता है कि वो अपने आप की झलक आपके अंदर देखते हैं।
Section number four six tremendous techniques for making positive impressions हमको फ़र्स्ट इंप्रेशन बनाने का सेकंड चांस कभी नहीं मिलता। दूसरे लोग आपके बारे में 90 परसेंट अपना ओपिनियन चार मिनट से भी कम में बना लेते हैं और आपके बारे में कम से कम 25 जजमेंट भी बना लेते हैं। जैसे कि आपकी age income education authority friendliness trustworthiness यहाँ चार ऐसे एरियाज़ हैं जिस पर आपका कंट्रोल है, जैसे कि हैंडशेक्स स्माइल ड्रेस और personal space technique one palm power तीन तरह के पाम गेस्चर होते हैं palm up palm down palm close finger pointed position palm up डराने वाला गेस्चर नहीं होता। ये गेस्चर तब से इस्तेमाल हो रहा है जब लोग केव्स में रहते थे और केव्स मैन इसको यूज़ करते थे, जिसका मतलब था उनके हाथ में कोई वेपन नहीं है। पाम डाउन एक डोमिनेंट गेस्चर है। ये जिस इंसान की तरह इस्तेमाल होता है, उनको लगता है उनको कोई ऑर्डर दिया जा रहा है और बहुत लोगों को ये खराब लगता है। प्रेजेंटेशन के दौरान अगर आप continuous palm down gesture use करते हो तो मोस्ट लाइकली आपको रिजेक्शन झेलना पड़ेगा। Point C palm closed finger pointed position सबसे ज़्यादा इरिटेटिंग पोजीशन है। स्पीकर जो भी पोजीशन बी और पोजीशन सी यूज़ करते हैं, उनको एग्रेसिव फोर्सफुल और एरोगेंट माना जाता है। टेक्निक टू द हैंडशेक्स जब आप किसी नए इंसान से हाथ मिलाते हैं तो तीन तरह के बेसिक एटीट्यूड ट्रांसफ़र होते हैं। वो है डोमिनेंस ये इंसान मुझे डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है, मुझे ध्यान रखना पड़ेगा। सबमिशन मैं इस इंसान को डोमिनेट कर सकता हूँ, ये वो करेगा जो मैं चाहता हूँ। इक्वालिटी मुझे ये इंसान पसंद है, हमारी अच्छी जम सकती है। Technique three left hand holding ये स्ट्रैटेजी बहुत ऑब्वियस लगती है, लेकिन बहुत कम लोग इसका ध्यान रखते हैं। नए लोगों के साथ डबल हैंडर होने से बचें। Technique four smile power smile एक नॉन थ्रेटनिंग गेस्चर है। ये मंकीज और चिंपैंजी भी यूज़ करते हैं। रिसर्च कहती है कि जितना ज़्यादा आप इसका यूज़ करते हैं, उतना ज़्यादा लोग आपके क्लोज खड़े रहते हैं। जितना ज़्यादा वो आपके साथ आई कांटेक्ट करेंगे, उतना लंबा वो आपके साथ रहेंगे। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि स्माइल आपके बिज़नेस और पर्सनल लाइफ के लिए बहुत ग्रेट है और इससे पता लगता है कि आप लोगों के लिए खतरा नहीं हो। टेक्निक फाइव टेरिटोरियल रिस्पेक्ट हम अपनी बॉडी के आसपास एक स्पेस बबल बना सकते हैं, जिसको पर्सनल स्पेस कहते हैं। इस बबल की विड्थ डिपेंड करती है पॉपुलेशन डेंसिटी पर और इस पर कि हम किस कल्चर से आते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल वो लोग जो middle class English speaking countries में बड़े हुए हैं, उनको पर्सनल स्पेस कम से कम 46 सेंटीमीटर का चाहिए होता है, इसलिए वो हमेशा आपसे एक मीटर की दूरी पर खड़े होते हैं। अगर आप किसी के पास खड़े हो और आप नोटिस करो कि वो इंसान बार बार पीछे हो रहा है तो आपको थोड़ा डिस्टेंस बनाने की ज़रूरत है। ये उनका इनडायरेक्ट तरीका है कहने का कि उनके कंफर्ट के लिए उनको इस स्पेस की ज़रूरत है।
Technique six dress for success clothing आपकी बॉडी को 90 परसेंट कवर करती है और बहुत पावरफुली इफ़ेक्ट करती है दूसरे लोगों के परसेप्शंस को जो उन्होंने आपके लिए बनाए हैं। चाहे वो ट्रस्टवर्दीनेस हो रिलायबिलिटी हो सोशल सक्सेस हो या बिज़नेस स्टैंडिंग हो, एक अप्रोप्रिएट बिज़नेस ड्रेस कैसी होनी चाहिए, इसका जवाब इसमें छुपा है कि आपके प्रोस्पेक्ट आपको कैसा ड्रेसअप हुआ एक्सपेक्ट करता है। आपको credible likeable authoritative knowledgeable successful और अप्रोचेबल लगने के लिए उनके ओपिनियन में आपको कैसे ड्रेस्ड होना चाहिए। आपने कैसा shirt tie shoe watch hair style पहना होगा उनके हिसाब से, आपके हिसाब से नहीं। अपने प्रोस्पेक्ट के हिसाब से ड्रेसिंग करने से उनको कंफर्टेबल फील होता है बट हो सकता है वो आपको फॉलो ना करना चाहें। याद रखें, आपके प्रोस्पेक्ट का ओपिनियन यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें उनके हिसाब से तैयार होना चाहिए। चलिए अब सेक्शन नंबर फाइव की तरफ़ चलते हैं body language how to read the signs original body language research और हज़ारों दूसरी स्टडीज़ का कहना है कि फेस टू फेस प्रेजेंटेशन में मैसेज का इंपैक्ट आपके लिसनर्स पर कुछ ऐसा होता है। Words seven to ten percent of total impact vocal 20 से 30 percent of total impact body language 60 से 80 परसेंट ऑफ़ टोटल इंपैक्ट इससे पता चलता है कि जिस तरह आप दिखते हो, आपके गेस्चर स्माइल इन सब का बहुत इंपैक्ट होता है उस एटीट्यूड पर जो दूसरे लोग आपको शो करते हैं। जिस तरह आप अपनी बात कहते हो, आप क्या बोल रहे हो, इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी बात कैसे कह रहे हो। The three rules of clusters rule number one reading clusters body language में भी वर्ड्स सेंटेंसेस फ्रेजेस और पंक्चुएशंस होती हैं। हर एक गेस्चर एक सिंगल वर्ड की तरह है, जिसके कई अलग मतलब हो सकते हैं। किसी एक गेस्चर का सिर्फ़ एक मीनिंग नहीं हो सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल सिर खुजाने का कई मतलब हो सकते हैं, जैसे स्वेटिंग अनसर्टेनिटी फॉरगेटफुलनेस या lying rule number two consider the context gesture को उन कंटेक्स्ट में समझना चाहिए जिनमें वो हुए हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आर्म्स और लेग्स क्लोज रखने को डिफेंसिव कल्चर समझा जाता है, लेकिन ये वो इंसान भी कर सकता है जिसको ठंड लग रही हो। Rule number three acknowledge cultural differences एक गेस्चर जिसका मतलब एक कंट्री में कुछ है, उसका मतलब दूसरी कंट्रीज़ में बिल्कुल अलग हो सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल रिंग गेस्चर का मतलब ज़्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज़ में होता है ओके और गुड लेकिन फ्रांस में इसका मतलब होता है ज़ीरो और नथिंग भी होता है। जापान में इसका मतलब पैसा होता है और कुछ कंट्रीज़ में इस गेस्चर का मतलब सेक्सुअल इंसल्ट भी होता है। An instant guide to body language arm crossing body के आगे आर्म क्रॉस करना एक डिटैच्ड क्लोज एटीट्यूड समझा जाता है। ये एक इनबॉर्न गेस्चर होता है और 70 परसेंट लेफ़्ट आर्म क्रॉस करते हैं over right arm opposite crossing याद रखना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। इसका पर्पज हार्ट और लंग को अटैक से प्रोटेक्ट करना होता है। रिसर्च का भी कहना है कि जो ऑडियंस इस गेस्चर के साथ स्पीच सुनते हैं, वो 38 परसेंट से भी कम याद रख पाते हैं। हैंड टू फेस टचिंग सब रिसर्चर जिन्होंने हैंड टू फेस टचिंग पे इन्वेस्टिगेट किया है, उनका कहना है कि ये एक नेगेटिव इमोशन से रिलेटेड है। वेस्टर्न कंट्रीज़ और बहुत से यूरोपियन कंट्रीज़ के लोग अपने फेस को टच करने लगते हैं जब वो झूठ बोल रहे होते हैं। एशियन लोगों के साथ ऐसा नहीं है। वो रिलीजियस रीजन की वजह से हेड टचिंग अवॉइड करते हैं, लेकिन झूठ बोलते टाइम उनके फुट मूवमेंट बढ़ जाती है। अपनी प्रेजेंटेशन के दौरान हैंड टू फेस गेस्चर बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, वरना आपकी ऑडियंस आप पर ट्रस्ट नहीं कर पाएगी। Positive body signals the head tilt हम अपना सर तब हिलाते हैं जब हम सामने वाले की बात में इंटरेस्टेड होते हैं। अगर आपका प्रोस्पेक्ट हेड टिल्ट कर रहा है तो प्रेजेंटेशन कंटिन्यू रखें। अगर उसका सर एक ही जगह स्ट्रेट है या झुका हुआ है तो आपको कुछ टॉपिक चेंज करने की ज़रूरत है। सकिंग ग्लासेस ये गेस्चर यूजुअली तब होता है जब इंसान किसी डिसीज़न पर पहुँचने की कोशिश कर रहा होता है। ये ग्लासेस पेन या पेंसिल किसी से भी किया जा सकता है। Negative body signals both hand behind head ये गेस्चर ज़्यादातर मेन यूज़ करते हैं और इसका मतलब समझा जाता है कि मुझे इन सब बारे में सब पता है, मुझे अपने सारे जवाब मिल गए हैं। ये या तो कॉपरेशन का गेस्चर हो सकता है या कंप्लीटली डिबेट का। डिपेंड करता है कि गेस्चर किस कंटेक्स्ट में यूज़ हुआ है। क्रिटिकल इवैल्यूएशन ये गेस्चर लिसनर की क्रिटिकल थॉट के बारे में बताता है। इसमें इंडेक्स फिंगर को पॉइंट करते हैं, चीक की तरफ़ थंब सपोर्ट करता है चिन को और मिडिल फिंगर माउथ पे या माउथ के साइड में होती है। Slow hand rubbing hand rub की स्पीड बताते हैं कि पर्सन के इंटेंशन क्या है। फास्ट हैंड रबिंग करने वाला इंसान एक्साइटेड हो सकता है अबाउट द प्लान और आउटकम। स्लो हैंड रबिंग तब इस्तेमाल होती है जब इंसान अपने पर्सनल बेनिफिट्स के बारे में सोच रहा होता है या जो ये सोच कर कि वो डिस्कशन से कितना पैसा कमा सकता है। इस किताब से सिस्टम के ट्रेजर को अनलॉक करने की कीज मिलती हैं, जिनसे सक्सेस की स्पीड को बढ़ाया जा सकता है। इस बुक में कही गई हर बात प्रूवन है और टेस्टेड है, जो इमीडिएट रिजल्ट्स देती है। सब कुछ काम करेगा अगर आप काम करोगे। So set your goal and go for it. Thank you जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इमीडिएटली इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यूज़ लिखें। आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली सब्सक्राइब करें और अगर पॉसिबल है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस बुक को शेयर करें ताकि वो इस इंडस्ट्री में एक्सपर्ट बन सके। थैंक यू जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।